परखंट बाजपट्टी और पंचयत वाजितपुड में और मैं यहां जानने आया हूँ कि यह पूर मुख्या रह चुके हैं विलनशाजी और समाच सिवट्टी है और यह चुनाव लड़ते आये हैं और पब्लिक ने इनको काफी सपोर्ट भी किया है जहां तर मैंने सुना ह और इनका काम भी मैंने पूछा जो पहले पूर मुख्या थी तो इन्होंने काफी अच्छे काम किये थे तो मैं जानने के कोशिस करता हूं उनसे के सर जो पिछली बार जो मुख्या थे जब भी दर्मियाने मुख्या है तो उनके अंदर क्या कमी रही गई जो आप चाहते कि रोट बने नाला बने हर घर में बिजली पहुंचे हर घर में पानी पहुंचे जो अभी तक नहीं किया गया है उससे बंचित रखा गया है उसकार्थ को हम जितेंगे तब करेंगे यह हमेरा नीद है आउसनकल्प है सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं और शिक्षा के मामले में बहुत से गरीब शिकायत करते हैं प्रशा का पैसा होता उनी होता और जो अनाज सरकार लौग दन के तरहिए अनाज बचा हुआ है वह परिवह बाट नहीं नहीं तो सब्सक्राइब करेंगे क्या अभी अभी तक्वाल है जो कि जैसे इस पर जो बरत्मान मुख्या अभी जो है प्रतिनिदी मेरे गवां प्रतिन नहीं है जैसे कि मैंने पुर्व में बताया कि महादली चुला में हमारी द्वरा एक नवसिजित विद्धाले का निर्मान किया गया था और वहां आने जाने के लिए बच्चों को बड़ी रास्ता के चंटे बड़ी कष्णाइब लोगों जबरन लोगों ने सब्सक्राइब लोगों में बच्चा को आने जाने मत करता है जहां तक पुषाहार और शातविर्ती पुषाक इस सब की बात है इसमें मनमानी रहें से किसी को दिया किसी को नहीं दिया कोई आदमी अपना हक लेने के बोलता है तो उसको डांट कर भगा दिया जाता है इस प परत्नेदी होते हुए मुख्या होते हुए इस बर किसी तरह का निगरानी नहीं करते हैं और समाज को हग बिलाने का काम अभी तक नहीं करता है है कि मेरा अइहम सवाल कंौल नभसकर करना को बहुत दबाए जाता है आज भी अमारे देश में में बहुत दबाए जाता है सर्ब महिलाओं के लिए किया गया है और आरक्षन दिया गया है माहिलाओं को 50% आरक्षन विस से जूरा गया है जो हमारे हाँ उससे बंचित रखा गया है उसकाज को हम उनुरूप से महिलाओं का जो अपना आरक्षन है वो आरक्षन दिलवाएंगे और आरक्षन के तहट महिला का ससक्तिक करम में हम मजबूति लाएंगे और हर महिलाओं को अपना जो हक मिलता है वह हम दिल्वाइब एक अपील आप से करना चाहते हैं आप महलाओं से कर दिजिए कि कुछ लोग अभी भी बेटी को नहीं चाहते हैं बहुत से लोग अभी हाला कि सरकार इसके कहीं कदम उठा चुके हैं लेकिन वह चाहते कि बेटा ही हो सर बेटी क्यों नहीं क्या है बेटी तमके बहुत बड़ा नेमत है खुद्रत का बेटी अभी जो समय में हैं बेटा और बेटी दिल्टो नो एक ही संतान के तरह बेटा को में से था जुर्टो वहां जाएं नहीं करता रहरा है कि रहा है कि इसने लगाई को महलायों को मैंने समान मिलना जाहिए हमारे घर में गवाव में महलाय होती है उनको लोग दबानी की बहुत कोशिस करते हैं मैं रिक्वेश्श करता हूं कि आप महलाओं को ना दबाए कि महलाए जो है ना हमारे देश हमारे गावं परिखन के लिए बहुत कुछ कर सकती हैं महलाए जो आगे आएंगी तो हमारा देश आगे आएगा हमारा देश आगे आगे बढ़ेगा साज सला दे दीजिए हमारे जंता को जो उस बात में अमल कर सके प्रुष को कडमें भागेदारी नहीं होगे तब तक हमारा देश मजबूत नहीं बनेगा महिला जब सवागी नहीं बनेगी महिला को घर से जब तक नहीं निकालेंगे महिला को पूर्ल बेटी को नहीं नहीं देंगे महिला को बेटी को सबमान नहीं देंगे तब तक हमरा देश मजबूत नहीं होगा और हमारा विखास नहीं करते हैं हम अपना अपिल करना चाहते हैं हम अपना चाहत मेरी है हर महिला को अपने तरह से में जितना भी हो जितना तो हम आगे बराएंगे और मदुवतिक से महिला को में संवान देंगे अपने परिचाई के साथ अपिल कर दीजे कि आपको क्या वड़ दे हम महिलाओं बनेंगे तो पुर्ण मुख्या पर पर आएंगे तो महिलाय का जो होता है बहु का होता यह बीटी का जो सम्मान होता है वह पूरुण रूप से दिलवाइगे तो सर्चा आप वादा करते हैं अपने नाम के साथ परिचे के साथ वादा कीजिए हो हम पूर्मुख्या हम को इस बार चुनाओं में लाती है और हम जीतते हैं तो हम जो भी महिलाओं का जो कमी है उसको हम पूरा करें तो हमारे साथ थे समास सिबा करफूर मुख्या मिलन शाजी जो वाजितपूर पंचायद से हैं और आपने सुना और खुद फैसला कीजिए कि अगर सही है तो मैं चाहता हूँ अगर सही वेखती है तो जरूर आनी चाहिए इसी उम्मित के साथ कि आपके पंचायद का भला हो ह हमारे भ्यार का भला हो हमारे देश का भला हो